Hello students, so let us start with the last topic of this operation search. The name of topic is network technique. Basically ये जो नेटवर्क टेक्निक है ये कहाँ यूज़ होती है मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ। ये आपके डेली लाइफ में कहाँ यूज़ होता है इसका। जहाँ पर भी आपने शॉर्टेस्ट पाथ ढूँढने हैं, शॉर्टेस्ट रूट्स ढूँढने हैं, ठीक है, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम इस नेटवर्क टेक्निक को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मान लो आपने नया घर कंस्ट्रक्ट किया है तो नए घर के अंदर आपने क्या करना है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी, जैसे आप इलेक्ट्रिसिटी का काम करवाते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी के काम के दौरान क्या होता है कि जो आप तारें डलवाते हैं ये मीटर से लेके पूरे घर के अंदर, एक कमरे से दूसरे कमरे में, दूसरे से तीसरे कमरे में, तो वहाँ पर इस टेक्निक का यूज़ होता है कि कहाँ से कैसे शॉर्टेस्ट पाथ ढूंढा जाए ताकि आपकी जो वायर है वो कम से कम लगे, कॉस्ट आपकी कम से कम हो। उसी तरीके आपके बाथरूम्स का काम होता है, आप नलके फिट करवाते हैं, पाइप्स बिछाते हैं, पानी की पाइप्स बिछाते हैं, तो उसका भी उस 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 काम को करते वक्त भी यही ध्यान रखा जाता है। आप देखें ज़रा कभी अगर आप काम करते हुए प्लम्बर्स को देखें, बिजली वाले को देखें, तो वो हमेशा शॉर्टेस्ट रूट ढूँढने की कोशिश करते हैं जहाँ से आपका कॉस्ट जो है वो कम से कम हो। जैसे बसेस के रूट ढूँढने हैं, आपने धर्मशाला से कांगड़ा जाना है, धर्मशाला से पठानकोट जाना है, आपने ट्रेन के रूट ढूँढने हैं, तो वहाँ पर आपकी ये नेटवर्किंग का यूज़ होता है। जैसे अदर कंट्रीज़ से आपने, आपको पता होना चाहिए कि इंडिया जो है वो round about 80 percent crude oil जो है वो ईरान और सऊदी अरेबिया से इंपोर्ट करता है, crude oil and cooking gas जो है, और मोर देन टेन परसेंट जो है वो ईरान से इंपोर्ट करता है ये क्रूड ऑयल जो है। अब वो इंपोर्ट कैसे करता है, वहाँ से कोई ऐसा तो है नहीं कि ट्रकों में लेके आते हैं इसको क्रूड ऑयल को या रेलगाड़ी में लेके आते हैं। तो उसके लिए एक प्रोसीजर है कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री तक उस क्रूड ऑयल को पहुँचाने के लिए पाइपलाइन बिछाई जाती हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल ईरान और इंडिया के बीच में एक गैस पाइपलाइन बिछाई गई है और आपको पता होना चाहिए कि ये गैस पाइपलाइन जो है वो अंडर सी निकाली गई है। तो जब ये पाइपलाइन बिछाई गई तो उस वक्त भी इसी नेटवर्क का यूज़ किया गया, इस टेक्निक का यूज़ किया गया कि कहाँ कहाँ से कैसे कैसे इस पाइपलाइन को बिछाया जाए ताकि उसको बिछाने के लिए जो कॉस्ट है वो कम से कम हो। अब मान लीजिए इंडिया ने ईरान से जैसे क्रूड ऑयल मंगाया था, अब ईरान से डायरेक्ट इंडिया में तो आ नहीं सकता है, तो आने के लिए रास्ते में बीच में कंट्रीज़ पड़ती हैं। जैसे ईरान से जब आप टर्की से मान लो आप लेके आते हैं क्रूड ऑयल तो टर्की से पहले ईरान आएँगे, ईरान से फिर पाकिस्तान जाएँगे, पाकिस्तान से फिर इंडिया में आएगा। तो इस तरह से ये पाइपलाइंस बिछाई जाती हैं अदर कंट्रीज़ से क्रूड ऑयल को मंगवाने के लिए। तो इन सब कामों में ये नेटवर्क टेक्निक का यूज़ होता है। तो इसके लिए कुछ एक मेथड्स हैं हमारे पास सिलेबस में, जिसको हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला मेथड आ रहा है हमारे पास Dijkstra's algorithm Dijkstra's algorithm D I J K S T R A Dijkstra's algorithm और इसकी क्या एल्गोरिथम है यहाँ पे? देखिए ज़रा Dijkstra's algorithm is procedure to find the shortest path between any two nodes अब ये नोड्स को आप कुछ भी बोल सकते हैं सिटीज़ बोल सकते हैं, दो कंट्रीज़ बोल सकते हैं, आपके घर के अंदर के दो कमरे हो सकते हैं एंड सो ठीक है तो Dijkstra's algorithm is a procedure to find the shortest path between any two nodes in a distance network right तो स्मॉलेस्ट या शॉर्टेस्ट पाथ ढूंढना है आपने तो उसके लिए प्रोसीजर है हमारे पास। सबसे पहला step from a distance matrix keep all nodes in first row अब ये जब हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा कि आपको एक डिस्टेंस नेटवर्क दे रखा होगा। उस डिस्टेंस नेटवर्क को आपने मैट्रिक्स की शेप में लिखना है। तो कैसे लिखेंगे? From a distance matrix keep all nodes in first row nodes मतलब जो सिटीज़ हैं या हाउसेज के रूम्स हैं या what ever countries हैं, उनको आपने लिखना है फ़र्स्ट रो में and use distances in second row और उन कंट्रीज़ या नोड्स के बीच में जो डिस्टेंसेज उनको आपने सेकंड रो में लिखना है। If nodes are directly connected with initial node मतलब इनिशियल नोड मतलब जहाँ से आपने चलना शुरू किया, जहाँ से आपने चलना शुरू किया, उसके साथ जो नोड जुड़ी होगी डायरेक्ट उसका डिस्टेंस आप लिखेंगे, जो भी उनके बीच का होगा, और जो नहीं जुड़ी होगी डायरेक्ट उसके साथ, उसका डिस्टेंस लिखेंगे आप infinity then write the distances otherwise write infinity मतलब अगर वो नोड किसी नोड से नहीं जुड़ी तो उनके बीच का डिस्टेंस लेंगे इन्फिनिटी उसका next step choose the shortest distance and make it thick in graph दो काम करेंगे, एक साथ साथ में आपका मैट्रिक्स ट्रेस होगा और साथ साथ में आप नीचे ग्राफ भी बनाएँगे। फिर आपने शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ढूंढना है, किन नोड्स के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आ रहा है, जिन नोड्स के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आ रहा है, उन नोड्स के बीच का डिस्टेंस को आपने ग्राफिकली थिक करना है। उसके बाद write the path in the last column और जो मैट्रिक्स का लास्ट कॉलम है उसके फिर आपने, उसके अंदर आपने पाथ लिखना है कि कौन सा पाथ आपने फॉलो किया। पांचवा step in the next row leave the connected node अब जब अगले स्टेप में जाएँगे नेक्स्ट रो में जाएँगे तो जो नोड कनेक्ट हो चुकी है उसके नीचे आपने डैश लगाना, उसको छोड़ देना है and again write the distances directly connected with second node और जिस नोड के ऊपर आप पहुँच जाएँगे, उसको फिर अब आपने फर्दर नोड से जोड़ना है। अगर डायरेक्ट जुड़ेगा तो डिस्टेंस लिखना, नहीं जुड़ेगा तो इन्फिनिटी लिखनी है और साथ में प्रीवियस डिस्टेंस भी इंक्लूड करना है, ध्यान रखना खास कि एक सिटी से दूसरी सिटी में जब पहुँच गए तो दूसरी सिटी से जब तीसरी सिटी में जाना तो दूसरी सिटी तक ऑलरेडी कवर्ड डिस्टेंस वो भी इसमें इंक्लूड करना है।
उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है step number six. Step number six is choose the shortest distance and make it thick the thick in graph. फिर वही same same step, shortest distance ढूंढना है और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस लेने के बाद फिर उन सिटीज़ को आपस में आपने जोड़ना है। If distance comes to be smaller than the previous, this is very important, एक खास ध्यान रखना इस चीज़ का। अब डिस्टेंस लिखते वक्त आपने जो सेकंड रो में डिस्टेंसेस लिखेंगे आप, उनको आपने प्रीवियस डिस्टेंस से कंपेयर करना है। अगर वो प्रीवियस डिस्टेंस से छोटा होगा तब लिखना है, अगर उससे बड़ा होगा तो जो प्रीवियस डिस्टेंस होगा उसको लिखना है आपने। Then write, otherwise leave, otherwise को छोड़ देना हमने। Choose every time smaller distance, मतलब repeat the procedure again and again and thick the distance in graph till we get shortest distance and path. और ये प्रोसीजर को आपने तब तक कंटिन्यू रखना जब तक कि आपके पास शॉर्टेस्ट रूट और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ना मिल जाए। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आपको, ध्यान से देखना आपने, आसान काम है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। Find the shortest path from node one to node nine. ये आपको एक नेटवर्किंग दे रखी है। आप ये मान लीजिए कि ये सिटीज़ हैं, नाइन सिटीज़ हैं, one two three four five six seven eight nine, और इन सिटीज़ को आपस में इन रूट्स के द्वारा जोड़ा गया है। ठीक है जी, ये आपको दे रखा है। तो क्वेश्चन में बोला गया है कि वन नंबर नोड से आपने चलना है और नौ नंबर पे पहुंचना है। तो वन से नौ तक जाने के लिए एक तो बताना है कि शॉर्टेस्ट रूट क्या है, शॉर्टेस्ट पाथ क्या है, और वो जो शॉर्टेस्ट पाथ आएगा वो क्या डिस्टेंस दे रहा है वन से लेकर नाइन तक। अल्टीमेटली बोलने का मतलब एक से नाइन तक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है और एक से नाइन, एक से लेके नौ तक आपका पाथ कौन सा है। ठीक है जी, क्वेश्चन को करने से पहले मैं थोड़ी दो तीन चीज़ें यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। एक बात का खास ध्यान रखिएगा, ये जो लाइन लगी है बीच में, अगर इस लाइन के ऊपर कुछ भी नहीं लगा है तो इसका मतलब आप इस सिटी से यहाँ जा सकते हैं और इससे वापस भी आ सकते हैं। ठीक है, कई बार क्या होता है कि यहाँ एरो लगी होती है, ऐसे एरो लगी होगी या यहाँ पर एरो लगी होगी, तो उस एरो का मतलब ये है कि वो एरो जिस साइड को लगी होगी उसका मतलब ये हुआ कि जिस साइड को एरो लगी है उस साइड को तो आप जा सकते हैं। जैसे टू की तरफ एरो लगी तो उसमें वन से टू को तो जा सकते हैं, पर टू से वन को नहीं आ सकते हैं, खास ध्यान रखना है। This is one of the very important task here. अगर एरो नहीं लगी है तो इट इज़ टोटली फ्री, मतलब वन से टू जा सकते हैं, टू से वन आ सकते हैं, and similarly for other paths. लेकिन अगर एरो लग गई, अगर किसी भी पाथ के ऊपर एरो लग गई, हो सकता है कि सब में एरो हो, हो सकता है कि बीच में एक दो पाथ के ऊपर एरो हो, तो ये ध्यान से देखना डायग्राम आपने। तो जो जिस जिन दो नोड्स के बीच में एरो होगी उसका मतलब कि उस नोड्स जिस साइड को एरो होगी उस साइड को आप जा सकते हैं, पर उससे पीछे नहीं आ सकते हैं। इस चीज़ का खास ध्यान रखना आपने। तो अब वन बाई वन हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है जी, क्वेश्चन तो मैं आपको करके बताऊंगा अभी, ये आप देखेंगे साथ साथ में। चलिए ज़रा, तो ये मैंने क्वेश्चन दे रखा है आपको, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, ये आपको नेटवर्किंग दे रखी है, ये आपके नोड्स हैं, डिफरेंट नोड्स हैं। बाकी डायग्राम आप जैसे मर्जी बनाएं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, जैसे आपको सुविधा लगे उस हिसाब से आप बना सकते हैं। और ये नोड्स के बीच, नोड बोल लो, सिटीज़ बोल लो, what ever you want to, हाँ से, ठीक है। तो ये इनके बीच के डिस्टेंसेस दे रखे हैं। तो ये डिजकस्ट्राज एल्गोरिथम बोलती है कि सबसे पहले आपने क्या करना है, जो आपके नोड्स हैं उनको आपने फर्स्ट रो में लिखना है। ध्यान रखना, जितने भी नोड हैं यहाँ पे, नौ हैं तो नौ, दस हैं तो दस, पाँच है तो पाँच, जो नोड्स हैं उनको आपने फर्स्ट रो में लिखना है। This is very first step. और जो पाथ है उसको आपने लास्ट कॉलम में लिखना है। उसका अगला स्टेप था यहाँ पे, अगला स्टेप ये था कि जिस नोड से आपने चलना है, ये वन से चलना है आपने नाइन तक पहुँचना है। जिस नोड से चलना है उसके नीचे आया डैश। इस डैश का मतलब ये है कि यहाँ से आप चले, मीन्स इसका प्रीवियस डिस्टेंस जो है that is नील, तो nil means it is dash. और उसके बाद इस नोड से जो डायरेक्ट जुड़ रहे हैं उनके डिस्टेंसेस लिखने हैं। जैसे वन से टू जुड़ रहा है तो डिस्टेंसेस सेवन ही लिख दिया, वन से टू सेवन, वन से थ्री जिसके नीचे डैश लगा वहाँ से रहना आपने, वन से थ्री, वन से थ्री भी जुड़ा है तो टेन आ गया, वन से फोर, अब वन से फोर नहीं जुड़ा हुआ है तो जो नोड नहीं जुड़ा होगा उसकी जगह आएगा इन्फिनिटी, ये खास ध्यान रखना है। वन से फाइव डायरेक्ट नहीं जुड़ा है, बीच में टू है तो आपको डायरेक्ट चाहिए, मतलब जो आपने यहाँ डिस्टेंसेस लिखने हैं वो वही लिखने हैं जो डायरेक्ट जुड़े होंगे, जो डायरेक्ट नहीं जुड़े होंगे उनकी जगह लिखना है इन्फिनिटी। वन से सिक्स डायरेक्ट नहीं जुड़ा है, वन से सेवन डायरेक्ट नहीं जुड़ा, वन से एट डायरेक्ट नहीं जुड़ा, वन से नाइन डायरेक्ट नहीं जुड़ा, तो इनका आ गया इन्फिनिटी। उसके बाद क्या करना है, अगला स्टेप क्या है, ये जो आपने डिस्टेंसेस लिखे इन डिस्टेंसेस में ढूंढना सबसे छोटा, तो सबसे छोटा डिस्टेंस क्या है सेवन, तो सबसे छोटा डिस्टेंस आ गया सेवन। जो सबसे छोटा डिस्टेंस आया उसके नीचे लगाना फिर डैश। इस डैश का मतलब ये हुआ कि वन नोड से चल के आप टू नोड के ऊपर पहुंच गए, ठीक है जी। अब टू नोड के ऊपर पहुंच गए तो जिस नोड के ऊपर पहुंचे उस नोड तक का पाथ आपने यहाँ लिख देना। तो वन से चले थे, ये one dash dash two, one dash two का मतलब वन से चले और टू पे पहुंच गए, तो इसका मतलब इस सेकंड रो के लिए जो पाथ आया that is one to two, ठीक है। और नीचे आपने क्वेश्चन के साथ ही ये फिर नोड लिख देने हैं, और नोड लिखने के बाद जो पाथ यहाँ बनता जाएगा उस पाथ को आपने डार्क करके जोड़ना है। तो ये मैंने यहाँ पे जोड़ दिया, डार्क करना है इसको, ठीक है जी। जो भी नोड आएगा उसको डार्क करके जोड़ना है इसे, राइट। उसके बाद second next step, next step ये बोलता है जिस नोड के ऊपर पहुंचे उस नोड से फिर आपने फिर आपने सारे नोड्स के डिस्टेंस देखने हैं और उसको लीव करना है जिसके नीचे डैश आगे होगा। जिसके नीचे डैश आगे होगा उसका डिस्टेंस नहीं देखना है। जैसे वन का वन के नीचे डैश आ गया तो उसका वन को आपने अब किसी के साथ नहीं जोड़ना है, ठीक है। उसका अगला स्टेप ये बोलता था कि जिस नोड के ऊपर पहुंचे उस नोड से अब बाकी नोड्स को आपने जोड़ना है, पर यह ध्यान रखना है कि जो आपने डिस्टेंस कवर कर लिया है उस डिस्टेंस को आपने जोड़ना है फर्दर नोड्स के लिए। जैसे आपने देखो ज़रा टू से फोर पहले टू से टू से थ्री जोड़ें टू से थ्री टू से थ्री डायरेक्ट नहीं है। टू से थ्री डायरेक्ट नहीं है तो टू से थ्री डिस्टेंस क्या होगा? इन्फिनिटी तो अगला स्टेप ये बोलता था कि अगर यहाँ डिस्टेंस जो आएगा वो प्रीवियस डिस्टेंस से छोटा होगा तभी लिखना है। यहाँ जो डिस्टेंस आएगा वो प्रीवियस डिस्टेंस से छोटा होगा तभी लिखना है। अगर ये डिस्टेंस इससे बड़ा है तो जो मिनिमम होगा वो लिखना है। तो इसका मतलब मिनिमम कौन आ गया? दो और चार के तीन के बीच का डिस्टेंस दो से दो तक ऑलरेडी का वो डिस्टेंस सात है। दो से आगे जो डिस्टेंस देखना उसमें से सात को जोड़ना। तो दो से तीन के बीच का डिस्टेंस क्या है? Infinity infinity plus seven is infinity तो यहाँ आएगा इन्फिनिटी लेकिन यहाँ इन्फिनिटी नहीं लिखना है। उसके अगला स्टेप बोलता है, यहाँ जो डिस्टेंस आएगा it must be less than this distance तो यहाँ इन्फिनिटी है, अगर ये डिस्टेंस इससे बड़ा आ रहा तो जो प्रीवियस डिस्टेंस है, उसको एज it is आपने यहाँ पे मेंटेन कर देना है। ठीक है, फिर दो से चार, दो से चार के बीच का डिस्टेंस क्या है? नाइन ऑलरेडी का वो डिस्टेंस कितना था? सात यूनिट तो दो से चार तक कितना, दो तक ऑलरेडी का डिस्टेंस सात यूनिट है तो दो से चार कितना? नाइन तो जो प्रीवियस डिस्टेंस कवर्ड है उसको इसमें जमा करना है, ध्यान रखना है। तो नौ जमा सात सोलह तो यहाँ पर आ गया सोलह। ऑलरेडी कवर्ड डिस्टेंस का इन्फिनिटी तो सोलह इससे छोटा है तो we can write sixteen here ठीक है जी, उसी तरीके से नेक्स्ट अब दो से, ये ध्यान रखना, दो के ऊपर फिक्स है। अब दो से पाँच, दो से पाँच कवर्ड डिस्टेंस कितना? ट्वेंटी सेवन ऑलरेडी कवर्ड कितने? सेवन आगे कितना हो गया? सत्ताईस। तो टोटल कितना हो गया? पाँच तक। ए, क्योंकि हम चल एक से रहे ध्यान रखना है तो एक से लेकर दो तक कवर्ड जो है वो सब में जमा होना है। तो सत्ताईस प्लस सात चौंतीस ऑलरेडी कवर्ड डिस्टेंस कितना? इन्फिनिटी तो चौंतीस इन्फिनिटी से छोटा है तो यहाँ पर चौंतीस आ गया। ठीक है, फिर दो से छः, दो से छः डायरेक्ट डिस्टेंस नहीं है इन्फिनिटी तो पहले ऑलरेडी इन्फिनिटी है तो यहाँ पर भी इन्फिनिटी आ गया। दो से सात, दो से सात भी डायरेक्ट डिस्टेंस नहीं है ऑलरेडी कवर डिस्टेंस इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी आ गया। दो से आठ, ये भी इन्फिनिटी क्योंकि ऑलरेडी कवर डिस्टेंस इन्फिनिटी है ऑलरेडी कवर डिस्टेंस इन्फिनिटी है। ठीक है जी, अब फिर दोबारा से वही same step repeat the step right from second अब इनमें जो मिनिमम डिस्टेंस है वो देखना तो मिनिमम डिस्टेंस कितना आ गया? दस। तो जो मिनिमम डिस्टेंस आया उसके नीचे लगाना है डैश। इसका मतलब ये हुआ कि अब दो के बजाय आप तीन के ऊपर आ गए, मतलब वन से चले थ्री के ऊपर आ गए। इसका मतलब ये हुआ कि वाया टू होके, वाया टू होके आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं मिल रहा। ठीक है जी, तो आप थ्री के ऊपर आ गए, तो कहाँ से चले थे? वन से चले थे, थ्री के ऊपर आ गए। टू से वन से टू पहुँचे, पर टू से हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं मिल रहे हैं आगे, तो अब वन से थ्री पहुँच गए, तो वन से थ्री, तो वन से आ गया थ्री। ठीक है, ऑलरेडी जो जहाँ से चले तो वन ही आ रहा है अभी, तो वन से ही चल रहे हैं, तो वन से थ्री आ गया हमारा। चलना वन से ये ध्यान रखना खास। तो थ्री के ऊपर आ गए, फिर वही same repeat the procedure again and again, फिर से थ्री से शुरू हो गए। थ्री से टू नहीं जुड़ेगा क्योंकि डैश आ चुका, थ्री से वन नहीं जुड़ेगा डैश आ चुका। थ्री से फोर देखिए जरा, थ्री से फोर डिस्टेंस, अब थ्री तक का डिस्टेंस कवर्ड कितना है? टेन यूनिट, ध्यान रखिएगा।
थ्री तक का कवर डिस्टेंस है टेन यूनिट। अब थ्री से फर्दर जो नोड जोड़ने हैं उनके डिस्टेंसेस में टेन ऐड करके यहाँ लिखना है, और लिखते वक्त यह ध्यान रखना कि वो प्रीवियस डिस्टेंस से छोटा होना चाहिए। चलिए ज़रा तीन से चार, तीन से चार के बीच का डिस्टेंस आठ यूनिट, ऑलरेडी कवर डिस्टेंस दस यूनिट, दस प्लस आठ कितना हो गया अठारह, लेकिन ऑलरेडी कवर डिस्टेंस कितना सिक्सटीन, तो अठारह और सोलह में छोटा सिक्सटीन। उसके बाद तीन से पाँच, तीन से पाँच, तीन से पाँच है इन्फिनिटी, ठीक है, ऑलरेडी कवर डिस्टेंस है थर्टी फोर, तो मिनिमम डिस्टेंस कौन सा आएगा थर्टी फोर। ये मैं बार बार बोल रहा हूँ कि यहाँ पर जो डिस्टेंस आएगा वो इससे हर सूरत छोटा होना चाहिए, अगर नहीं है तो ये previous distance as it is लिखा जाएगा। फिर तीन से छः, तीन से छः के बीच में डायरेक्ट डिस्टेंस नहीं है इन्फिनिटी, तो ये आ गया इन्फिनिटी। तीन से सात, तीन से सात देखिए ज़रा, तीन से सात, तीन से सात है ये thirty one, already cover distance तीन तक दस unit, thirty one plus ten forty one, already covered कितना है इन्फिनिटी, तो मिनिमम कौन है फोर्टी वन, तो ये आ गया फोर्टी वन। तीन से आठ नहीं है तो ये आ गया इन्फिनिटी, तीन से नौ नहीं है तो ये आ गया इन्फिनिटी, ठीक है जी। तो अब इसमें फिर दोबारा वही मिनिमम डिस्टेंस कितना आया, मिनिमम डिस्टेंस आया सिक्सटीन, इसके नीचे आ गया डैश। इसका मतलब अब आप कहाँ पहुँच गए फोर पे, कहाँ से पहुँचे थ्री से फोर पे पहुँच गए। तो पाथ क्या आ गया, ऑलरेडी पाथ जो कवर है वो, और उसके बाद ये जुड़ गया फोर के साथ, ठीक है। तो इसका मतलब हम फोर पे पहुँच गए, ठीक है जी। तो ये थोड़ा सा मैं इसको चेंज कर रहा हूँ, ध्यान से देखें जरा, मैं फिर से बोल रहा हूँ। यहाँ पर मिनिमम डिस्टेंस आया सिक्सटीन, ठीक है जी, मिनिमम डिस्टेंस सिक्सटीन आया, तो सिक्सटीन डिस्टेंस आया फोर तक। तो सिक्सटीन डिस्टेंस फोर तक कैसे आ रहा देखिए ज़रा, फोर तक अगर आप फोर, आप हम फोर पे पहुँच गए हैं ना, फोर पे पहुँच गए, तो फोर पे पहुँचने का रास्ता एक तो वन टू फोर है और वन थ्री फोर है। तो ये मिनिमम डिस्टेंस यहाँ से देखेंगे, ये जो मिनिमम डिस्टेंस निकाला और प्रीवियस मिनिमम डिस्टेंस दोनों में देखना मिनिमम कौन है, तो दोनों में जो मिनिमम होगा, मिनिमम आया टेन, तो ये टेन का रूट क्या था वन से टू, वन से टू मिनिमम था, तो यहाँ पर थ्री के बजाय टू आएगा। आप डायग्राम से भी देख सकते हैं, वन से टू, टू से फोर, नौ सात सोलह, वन से थ्री, थ्री से फोर, दस आठ अठारह, तो मिनिमम कौन सा आ रहा है सिक्सटीन आ रहा है, ठीक है। तो जो मिनिमम होगा ये और ये डिस्टेंस यहाँ पे फोर पे पहुँच के सिक्सटीन आया, लेकिन ऑलरेडी मिनिमम डिस्टेंस आपका टेन है, उसका रूट है वन से टू, तो वन से टू ऑलरेडी कवर हो गया और टू से हम पहुँच गए फोर पे, तो टू से आ गए फोर पे, तो उसका मतलब पाथ आ गया वन टू फोर। फिर रिपीट द प्रोसीजर, अब मिनिमम डिस्टेंस आया सिक्सटीन, यहाँ से फिर चलेंगे। अब इसका मतलब फोर को आपने थ्री टू वन से तो जुड़ेगा नहीं क्योंकि इनके नीचे डैश आ गया, तो अब फोर से फाइव, फाइव से सिक्स, फोर से सिक्स, फोर से सेवन, फोर से एट जोड़ना, फोर से फाइव देखिए तो फोर तक का कवर डिस्टेंस आ गया सिक्सटीन यूनिट, तो फोर से फाइव डायरेक्ट नहीं है, इन्फिनिटी आ गया, लेकिन यहाँ पर क्या है थर्टी फोर, तो मिनिमम आ गया थर्टी फोर। फिर फोर से सिक्स, फोर से सिक्स जुड़ रहा है, फोर तक कितना डिस्टेंस है सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस इलेवन कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ आ गया twenty seven, already covered infinity, तो मिनिमम ट्वेंटी सेवन।
फोर से सेवन, फोर से सेवन डायरेक्ट नहीं है, इन्फिनिटी आ गया, ऑलरेडी कवर्ड है फोर्टी वन, तो यहाँ पर आ गया फोर्टी वन। फिर फोर से एट, फोर से एट इन्फिनिटी, ऑलरेडी इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी। फोर से नाइन इन्फिनिटी, तो ये आ गया इन्फिनिटी। फोर से नाइन, फोर से नाइन इन्फिनिटी, ठीक है जी। तो ये हो गया। अब इसमें मिनिमम देखिए क्या है, इसमें मिनिमम आ गया आपका ट्वेंटी सेवन, ठीक है, मिनिमम आ गया ट्वेंटी सेवन। तो इसका मतलब ये ऑलरेडी आपका डिस्टेंस, ये डिस्टेंस मिनिमम आया ट्वेंटी सेवन और ऑलरेडी कवर्ड डिस्टेंस आपका सिक्सटीन मिनिमम डिस्टेंस। और इस मिनिमम डिस्टेंस का पाथ क्या है, वन टू फोर, और फोर से कौन जुड़ गया सिक्स। जो ऑलरेडी मिनिमम डिस्टेंस है उसका पाथ देख लेना, उस पाथ के साथ फिर इसको जोड़ना आपने, तो पाथ आ गया वन टू फोर सिक्स, ठीक है जी। फिर रिपीट द प्रोसीजर. अब आप आ गए सिक्स के ऊपर, सिक्स के ऊपर आपका कवर्ड डिस्टेंस होगा ट्वेंटी सेवन, ध्यान रखना खास। अब ये डिस्टेंस फर्दर नोड्स में जुड़ता जाएगा, छः से सात, छः से सात, छः से सात नहीं है हमारे पास, डायरेक्ट डिस्टेंस नहीं है तो इन्फिनिटी, ऑलरेडी कवर्ड डिस्टेंस है फोर्टी वन, तो ये ऑलरेडी कवर्ड डिस्टेंस आ गया फोर्टी वन, ठीक है। उसके बाद सिक्स से फाइव अभी जुड़ेगा क्योंकि इसके नीचे डैश नहीं आया। सिक्स से फाइव, सिक्स से फाइव डिस्टेंस नहीं है, infinity, already cover thirty four है तो यहाँ पर आ गया थर्टी फोर। उसके बाद सिक्स से एट, सिक्स से एट, सिक्स तक कवर डिस्टेंस है ट्वेंटी सेवन, फिफ्टीन यूनिट ये आ गया, और ट्वेंटी सेवन प्लस फिफ्टीन कितना हो गया फोर्टी टू, तो ये आ गया यहाँ पे फोर्टी टू। और सिक्स से नाइन, सिक्स तक ऑलरेडी कवर डिस्टेंस है ट्वेंटी सेवन, नाइन तक ट्वेंटी सेवन प्लस सेवनटीन कितना हो गया फोर्टी फोर, तो ये आ गया यहाँ फोर्टी फोर, ठीक है जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब फिर दोबारा से इनमें मिनिमम कौन है, इनमें मिनिमम है थर्टी फोर, ठीक है। अब ध्यान से देखना ज़रा, अब हम पहुंच गए पाँच पे, पहले छः पे पहुंचे, छः से फिर वापस पाँच पे आ गए। पाँच पे आने का मतलब ये हुआ कि पाँच पे आके आपको मिनिमम डिस्टेंस मिल रहा है थर्टी फोर, ठीक है। लेकिन इस थर्टी फोर से पहले ये देखो वापस जाओ ऊपर को, यहाँ पहुँचे तो यहाँ से मिनिमम डिस्टेंस मिल रहा है टेन आपको, थर्टी फोर से मिनिमम डिस्टेंस मिल रहा है थर्टी फोर, फिर मिनिमम आया था सिक्सटीन, फिर टेन, तो मिनिमम डिस्टेंस मिल रहा है टेन, तो इसका पाथ है वन से टू, तो पाथ रह गया वन से टू, और उसके बाद आपके आगे फाइव पे, टू से सीधा फाइव पे आ गए, तो this is your thirty four distance. अब फिर दोबारा अब पाँच पे पहुँच गए तो पाँच से देख लेना पीछे कोई जुड़ रहा है, कोई नहीं जुड़ रहा, तो पाँच से आगे सात, पाँच से सात, पाँच से सात डायरेक्ट डिस्टेंस नहीं है, इन्फिनिटी, तो पाँच से सात इन्फिनिटी, तो ऑलरेडी कवर डिस्टेंस है फोर्टी वन, तो फोर्टी वन आ गया। पाँच से आठ, पाँच से आठ जुड़ रहा है, तो पाँच तक कवर डिस्टेंस कितना था थर्टी फोर, तो थर्टी फोर में फिफ्टीन ऐड हो गया, कितना बन गया 34 में 15 ऐड हुए, कितना बन गया? 49। ऑलरेडी कवर डिस्टेंस 42, तो 49 और 42 में मिनिमम आ गया 42। फिर दोबारा से 5 से 9, 5 से 9 direct distance infinity already covered है 44, तो ये आ गया 44 यहाँ पे। ठीक है, अब फिर ध्यान से देखना, अब मिनिमम डिस्टेंस आया 41, ये देखिए ज़रा 41 का मतलब हुआ, ये चलते चलो देखो ज़रा, 41 का मतलब हुआ ये पहुँचा 41, तो 41 के ऊपर वाला पाथ देखना है, ये ध्यान रखना है। जैसे 34 में ऊपर वाला पाथ देखा, ऐसे मैंने तो बायां बायां होकर 34 से मिनिमम डिस्टेंस टेन, सीधा बेटर यही है कि जो मिनिमम डिस्टेंस आ रहा है उसके ऊपर देखना पाथ कौन सा है। तो 34 से ऊपर इन्फिनिटी, इसके सामने वाला पाथ, यहाँ पर 41 है तो 41 के ऊपर ये इन्फिनिटी है तो इसके सामने वाला पाथ 1 से 3 और 41 किसके ऊपर है, 7 के ऊपर, तो आएगा 137। थोड़ा सा टिकलिश है पर ध्यान से देखना, आ जाएगा समझ आपको, दोबारा अपने हाथ से करना इसको। अब आ गया आप 7 पे, तो 7 तक कवर डिस्टेंस हो गया 41। अब 7 से 8, पीछे तो जुड़ने नहीं कोई भी क्योंकि सबके साथ डैश आ गया। 7 से 8, 7 से 8 कहाँ गया, 7 से 8, 7 से 8 डायरेक्ट डिस्टेंस नहीं है तो ये 42 एज इट इज़ रहेगा। 7 से 9, 7 से 9 जुड़ रहा है तो 7 तक ऑलरेडी कवर डिस्टेंस कितना, 41, 41 प्लस 32, 43, 73, 73 और 44 में मिनिमम, जो ऑलरेडी कवर्ड डिस्टेंस है उससे मिनिमम होना चाहिए, ध्यान रखना है। अगर यहाँ डिस्टेंस बढ़ा रहा है उससे तो वो डिस्टेंस एज इट इज़ आ जाएगा। तो अब दोनों में मिनिमम कौन, 42, ये आ गया। अब देखिए जरा 42, ये मिनिमम 42 देखना, 42 के ऊपर इन्फिनिटी देखनी सीधी, बजाय कि ये घूम के देखना, सीधा बेटर यही होता है, जो मिनिमम डिस्टेंस निकाला वो देखना, उसके ऊपर इन्फिनिटी का जो उसके सामने वाला पाथ होगा दैट इज़ द पाथ, और उस पाथ के साथ जुड़ जाएगा आपका जिसके ऊपर ये 42 डिस्टेंस आया, कितना है 8, तो ये आ गया पाथ। ठीक है जी। उसके बाद फिर से अब 8 पे पहुंच गए, ये 8 पे पहुंच गए, तो 8 पे पहुंच गए, 8 से 9 को जोड़ना है तो 8 तक कवर डिस्टेंस है 42, 42 प्लस 21, 43, 53, 63, 63 और 44 में मिनिमम, मिनिमम आया 44। तो अब आप कहाँ पहुँच गए, 9 के ऊपर, तो 44 से रिवर्स चलें, इन्फिनिटी कहाँ जैसे आ रही है ये आ रही है, 44 से ऊपर इन्फिनिटी देखना तो ये पास आ गया 1 2 4 6 9, क्योंकि 44 डिस्टेंस आ रहा है 9 तक। तो इसका मतलब फाइनली ये हो गया जो मिनिमम डिस्टेंस है दैट इज़ 44, जो मिनिमम डिस्टेंस आया दैट इज़ 44, और पाथ आ गया 1 से 2, 2 से 4, 4 से 6, 6 से 9। और आप चेक कर सकते हैं आंसर को कि इन पास में जो डिस्टेंसेज आ रहे हैं उनको ऐड करके देख लो, 44 आ रहा है, 1 से 2, 2 से 4, 4 से 6 और 6 से 9, दस प्लस सात प्लस नौ प्लस ग्यारह प्लस सतारह इक्वल टू फोर्टी फोर। ठीक है। और ये जो मैं नीचे जो था ग्राफ बनाना, मैं साथ साथ में मैं मिस करके इसको बीच में, तो ग्राफ साथ साथ में बनाते जाना, जैसे बात लगेंगे पहले वन टू टू, फिर वन से थ्री, तो वन से थ्री जुड़ा, ये ध्यान रखना, वन से थ्री जोड़ गया पाथ, फिर one one two four, one two four इसको जोड़ना है, बस पाथ देखते जाना जोड़ते जाना, फिर वन टू फोर सिक्स, तो वन टू फोर सिक्स जुड़ गया, ठीक है जी। फिर one two five, one two five जुड़ गया। पर जोड़ते वक्त ये ध्यान रखना कि लूप क्लोज नहीं होनी चाहिए, ऐसे ऐसे क्लोज हो गई तो सर्किट शॉर्ट हो जाएगा, खास ध्यान रखना। जुड़ेंगे सारे, लूप नहीं बननी चाहिए। उसके बाद फाइव भी जुड़ गया, one three seven, one three seven भी जुड़ गया, देखिए वन थ्री सेवन। उसके बाद one four, one two four six eight, one two four six eight ये भी जुड़ गया। और उसके बाद one two four six nine ये भी जुड़ गया। देखो इसको बोलते हैं हम minimum spanning tree. Minimum spanning tree का मतलब होता है कि एक तो जितने भी नोड्स हैं आपको सारे के सारे जुड़ने चाहिए, सारे जुड़ने चाहिए, और जुड़ने के साथ साथ उनके बीच में बिल्कुल शॉर्टेस्ट रूट पता होना चाहिए, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आना चाहिए। जैसे वन से चले तो फाइव तक शॉर्टेस्ट रूट यही होगा। जैसे अगर आठ तक जाना है, वन से लेके आठ तक जाना तो वन और आठ के बीच में शॉर्टेस्ट रूट ये होगा one two four six eight, और कोई रूट नहीं मिलेगा आपको। जैसे सेवन तक जाना है वन से तो वन से सेवन तक का रूट ये मिनिमम होगा। नाइन तक जाना है तो वन से मिनिमम रूट ये होगा। तो मिनिमल स्पैनिंग ट्री का मतलब होता है एक तो किसी भी सिटी से किसी भी दूसरी सिटी में जाना तो डिस्टेंस वही मिनिमम होगा, उसके अलावा और कोई डिस्टेंस मिनिमम नहीं मिलेगा, और दूसरा सारे के सारे नोड आपके जुड़ने चाहिए। So this is all about your Dijkstra's algorithm. I hope आपको ये समझ आया होगा। आप दोबारा से इस क्वेश्चन को खुद करें, जहाँ प्रॉब्लम लगे फिर वीडियो को देखें और फिर ध्यान से सुनें। और नेक्स्ट वीडियो में एक और क्वेश्चन करके आपको बताऊंगा इसका डिजकस्ट्राज एल्गोरिथम का, उससे आपको फिर और क्लियरिटी हो जाएगी और बाकी क्वेश्चन फिर आप खुद करेंगे। So thank you, thank you very much.